हेलो मेरे दोस्तों, मैं राहुल और स्वागत है आप लोगों का आपके अपने यूट्यूब चैनल RK Centre पर। दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं health and wellness yoga education के एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को, जो कि आपके एग्जामिनेशन के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाला है। ठीक है, तो चलिए दोस्तों सबसे पहले हम लोग क्वेश्चन जानते हैं। देखिए अगर क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन आपका इस प्रकार से पूछा गया है कि पोषण क्या है। क्वेश्चन क्या है? पोषण क्या है और अच्छे स्वास्थ्य को बनाए रखने के लिए पोषक तत्वों के कार्यों का वर्णन करें कि पोषण क्या है, पोषण किसको कहते हैं और अगर हम लोग को अच्छा स्वास्थ्य चाहिए तो उसके लिए पोषक तत्व क्या-क्या कार्य करते हैं, है ना। हम लोग को अपने अच्छे स्वास्थ्य के लिए किन पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है उस चीज़ के बारे में वर्णन करना है। ठीक है, अब देखिए क्वेश्चन देखने के बाद आपके माइंड में सबसे पहला सवाल आया होगा कि आखिर पोषण हम लोग किसको कहते हैं। ठीक है, तो देखिए मैं आपको एकदम शॉर्ट सा लैंग्वेज में अपना भाषा में, देहाती भाषा होता है ना, देहाती भाषा में आपको समझा देने का प्रयास करता हूँ कि पोषण का मतलब होता है भोजन करना, खाना खाना। जैसे हम लोग खाना खाते हैं, है ना, तो हम लोग का पोषण होता है, हम लोग हमारा शरीर ठीक रहता है। बकरी खाना खाता है, हमें जानवर खाना खाता है, ठीक है, जानवर भोजन करता है, घास खाता है, ठीक है। तो ये सब जो है ना, मतलब खाना खाना ही क्या होता है, पोषण कहलाता है। क्या कहलाता है? पोषण कहलाता है। ठीक है, अब देखिए खाना खाना ही पोषण क्यों कहलाता है, तो देखिए होता क्या है, जब मान लीजिए कोई जीव है, कोई जीव जब भोजन करता है ना, तो भोजन करने के बाद वो जो भोजन होता है वो पचने के बाद क्या करता है, हमारे शरीर को ऊर्जा देता है। क्या करता है? ऊर्जा देता है और शक्ति प्रदान करता है। ठीक है, जिससे क्या होती है, जो हमारे शरीर में जो कमियां होती है ना, उसको वो दूर करता है। ठीक है, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, पोषण कहते हैं। अब देखिए पोषण यहाँ पे खत्म नहीं होता है ना, पोषण जो है ना दो प्रकार का होता है। अगर पोषण की बात करें तो पोषण दो प्रकार का होता है, स्वपोषी और परपोषी। क्या कौन सा कौन सा होता है, स्वपोषी और परपोषी। ठीक है, तो स्वपोषी का मतलब देखिए वहीं पे आपका अर्थ निकाल दिया है, स्वपोषी मीन्स जो स्वयं पोषण करता है, अपना भोजन जो स्वयं बनाता है उसको हम लोग स्वपोषी बोलते हैं। और अपना भोजन जो मतलब वैसा वैसा जीव या तो जंतु जो अपने आप पे आश्रित ना होकर के दूसरे पे आश्रित रहता है ना, उसको हम लोग क्या कहते हैं, परपोषी कहते हैं। ठीक है, तो चलिए अब हम लोग इसको विस्तार से समझने का प्रयास करते हैं कि आखिर पोषण का अर्थ क्या होता है, इसके परिभाषा क्या होता है, क्या इसके कार्य हैं, ठीक है, और क्या-क्या इसके पोषक तत्व हैं। हर चीज़ों को हम लोग क्या करेंगे दोस्तों, एकदम विस्तार पूर्वक से जानने का प्रयास करेंगे। आपको बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं है। ठीक है, इसके और भी जो क्वेश्चन है, हेल्थ एंड वेलनेस का और भी जो क्वेश्चन है, सबका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उसके साथ साथ आपको WhatsApp Group और Teligram group का भी लिंक मिलेगा, वहाँ से आप लोग WhatsApp Group या तो Teligram group में भी ज्वाइन हो सकते हो। तो चलिए सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि आखिर लिखेंगे कैसे हम लोग। ठीक है, तो स्टार्ट आपको इस प्रकार से करना है दोस्तों कि आखिर पोषण का अर्थ लिखना क्या है, पोषण का अर्थ। देखिए बताया गया है कि पोषण एक ऐसी विधि है जिसके अंतर्गत कोई जीव भोजन ग्रहण करता है। पोषण क्या होता है, एक ऐसा विधि होता है जिसके अंतर्गत जो है ना कोई जीव क्या करता है, भोजन को ग्रहण करता है, मीन्स भोजन करता है, ठीक है, खाना खाता है, ठीक है, जिससे क्या होता है, शरीर की कमियां एवं अन्य जैविक क्रियाएं संपूर्ण होती है, जिसके कारण क्या होता है, जिससे क्या होता है, हमारे शरीर के अंदर जो कमियां हैं और जैविक क्रियाएं जो है ना, वो क्या होता है, संपूर्ण होती है। अर्थात जो भोजन या पोषक तत्व जीवों द्वारा ग्रहण किया जाता है उस क्रिया को पोषण कहा जाता है। अर्थात हम लोग कह सकते हैं कि जो भोजन और पोषक तत्व जीवों के द्वारा ग्रहण किया जाता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, पोषण कहते हैं। तो यहाँ तक आप डिटेल से समझ गए होंगे दोस्तों कि आखिर पोषण हम लोग किसको कहते हैं, ठीक है। अब देखिए, हम लोग जानते हैं पोषण की परिभाषा। कई विद्वान जो होते हैं ना, कुछ इतिहासकार होते हैं, कोई विद्वान होते हैं जो अपने अपने परिभाषा लिखते हैं, ठीक है। तो बोला क्या है कि कई विद्वानों ने अपने अनुसार से पोषण की परिभाषा दी है। कई विद्वानों ने क्या किया, अपने अनुसार से पोषण का परिभाषा दिया है, जिसमें से प्रमुख परिभाषाओं का वर्णन निम्नलिखित रूपों में किया गया है, ठीक है। देखिए, इसमें से पहला जो आपका है, पहला बताया गया है कि भोजन को ग्रहण करके उसे पचाने के बाद हमारे शरीर में जो ऊर्जा और शक्ति मिलती है, जिससे हमारा स्वस्थ बना रहता है, उसको हम लोग क्या कहते हैं, पोषण कहते हैं। कहा क्या गया दोस्तों कि भोजन करने के बाद, मीन्स खाना खाने के बाद, खाना पचने के बाद हमारे शरीर को जो वो ऊर्जा प्रदान करता है, ठीक है, और शक्ति जो मिलती है, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, पोषण कहते हैं। उससे क्या होता है, हमारा स्वास्थ्य बना रहता है, उसी को हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों, पोषण कहते हैं, ठीक है। अब उसके बाद देखिए, टर्नर के अनुसार, टर्नर ने कहा, टर्नर एक नाम है, है ना, एक विद्वान है, जिन्होंने क्या कहा है, इसने कहा कि पोषण वह क्रिया है जिसके द्वारा जीवित प्राणी ऐसे पदार्थों को ग्रहण करता है या तो उपयोग करता है जो शरीर के विभिन्न कार्यों को नियंत्रित करता है। मीन्स कहा गया है, टर्नर ने कहा है कि पोषण वह क्रिया होती है, वह प्रक्रिया होती है जिसके द्वारा जीवित प्राणी, जिसके द्वारा जीवित प्राणी ऐसे पदार्थ को ग्रहण करता है, मीन्स ऐसे भोजन को खाता है जो शरीर के विभिन्न कार्यों को नियंत्रित करता है। जो क्या करता है, शरीर के विभिन्न कार्यों को नियंत्रित करता है। अर्थात कहने का मतलब यह है कि हम लोगों को ऊर्जा देता है, शक्ति देता है, ताकि हमारा शरीर जो है ना बीमारियों से लड़ सके, ठीक है। तो इसी को हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों, पोषण कहते हैं। क्या कहते हैं, पोषण कहते हैं, ठीक है। अब देखिए, यहाँ तक हम लोगों ने इसके परिभाषा को समझ गया और अर्थ को समझ गया, ठीक है। अब हम लोग समझते हैं कि पोषण के प्रकार, जैसे कि मैंने आपको ऊपर बताया था कि पोषण दो प्रकार का होता है, ठीक है। कौन सा कौन सा, स्वपोषी और विषमपोषी, इसको हम लोग परपोषी कहते हैं, ठीक है। तो देखिए, जब दो प्रकार का ये आ गया कि स्वपोषी और विषमपोषी, या तो स्व स्वपोषी और परपोषी, ठीक है। तो हम लोग जानते हैं कि आखिर स्वपोषी किसको कहते हैं। तो देखिए, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि स्वपोषी का अर्थ स्वयं पे आश्रित होता है, मीन्स वैसा जीव या तो जंतु जो स्वयं पे आश्रित होता है, जो अपना भोजन खुद बनाता है, उसको हम लोग क्या कहते हैं, स्वपोषी कहते हैं, ठीक है। देखिए, इसमें लिखा हुआ है कि स्वपोषी का अर्थ स्वयं पे आश्रित होता है, अर्थात पोषण की वह विधि जिसके अंतर्गत जीव व जंतु अपना भोजन खुद तैयार करता है, उसे हम लोग क्या कहते हैं, स्वपोषी कहते हैं।
ठीक है। अब देखिए दूसरा जो आपका है वो परपोषी है। दूसरा क्या है? परपोषी। अब देखिए इसके अंतर्गत कहा क्या क्या कहा गया है कि परपोषी का अर्थ दूसरों पे आश्रित होता है। परपोषी, परपोषी मतलब समझ रहे हैं, दूसरों पे आश्रित, है ना। तो परपोषी का अर्थ होता है दूसरों पे आश्रित। कहने का अर्थ ये है कि पोषण की वह प्रक्रिया, वह विधि जिसमें से जीव व जंतु खुद से अपना भोजन ना बना करके दूसरों पे आश्रित रहते हैं, उसे हम लोग क्या कहते हैं? परपोषी कहते हैं, ठीक है। अब देखिए स्वपोषी में जो है आपका मनुष्य आता है, क्योंकि मनुष्य क्या करता है, अपना भोजन खुद बनाता है। पेड़ पौधे होते हैं जो अपना भोजन खुद बनाते हैं, ठीक है। लेकिन देखिए जानवर वगैरह जो होते हैं वो लोग क्या होता है, दूसरों पे आश्रित रहता है, ठीक है। क्या वो लोग अपना भोजन खुद बनाता है? क्या नहीं बनाता है, ठीक है। तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, परपोषी कहते हैं। तो यहाँ तक हम लोगों ने समझ गया कि पोषण का क्या प्रकार होता है और क्या-क्या इसके अंतर्गत विशेषताएं होती है और किसको हम लोग स्वपोषी कहते हैं और किसको हम लोग परपोषी कहते हैं, ठीक है। अब देखिए बात आता है यहाँ पे पोषक तत्वों के कार्य कि आखिर पोषक तत्व कार्य कैसे करता है, क्योंकि देखिए हमारा स्वास्थ्य को अगर ठीक रखना है, हमारे शरीर को अगर ठीक रखना है तो हम लोगों को की आवश्यकता होती है हम लोगों को, ठीक है। तो वही बोला गया है कि भोजन में सभी पोषक तत्व सही मात्रा में व अनुपात में होना अति आवश्यक है। कि जब हम लोग भोजन करते हैं ना दोस्तों, तो भोजन में, हमारे भोजन में सभी प्रकार के पोषक तत्व और विटामिन जो है ना सही मात्रा में अनुपात और अनुपात में होना चाहिए, ठीक है। ये विभिन्न प्रकार के 50 पोषक तत्व हैं और यहाँ पे जो है ना विभिन्न प्रकार के 50 पोषक तत्व होते हैं जो हमारे शरीर को क्या रखते हैं, स्वस्थ रखते हैं, ठीक है। अब ये नहीं कहा जा सकता है कि सिर्फ 50 ही पोषक तत्व होते हैं, ऐसे बहुत सारे पोषक तत्व होते हैं जो हमारे शरीर को क्या रखते हैं, स्वस्थ रखते हैं। कहा गया है कि मनुष्यों द्वारा ग्रहण किए जाने वाले विभिन्न प्रकार के भोज्य पदार्थ, अनाज, दालें, सब्जियां, फल, दूध, मांस, मछली तथा अंडे से भी पोषक तत्व प्राप्त होते हैं। बोला गया है कि मनुष्य द्वारा जो ग्रहण किया जाता है, जो भोजन खाया जाता है, मांस खाया जाता है, मछली खाया जाता है, दाल खाया जाता है, अंडा खाया जाता है, दूध, फल, सब्जियां जो खाई जाती है, उससे भी हम लोगों को क्या प्राप्त होता है दोस्तों, पोषक तत्व प्राप्त होती है, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट कहा गया है कि इन खाद्य पदार्थों में अलग-अलग पोषक तत्व पाए जाते हैं। ये जो खाद्य पदार्थ होते हैं, जो खाद्य हम लोग खाते हैं, जो भोजन करते हैं, उसमें से अलग-अलग प्रकार के क्या पाए जाते हैं, पोषक तत्व पाए जाते हैं। इन पोषक तत्वों को मुख्यतः छह भागों में बांटा गया है। ये जो पोषक तत्व होते हैं उसको मुख्यतः कितने भागों में बांटा गया, छह भागों में बांटा गया है, जिसका वर्णन निम्नलिखित रूपों में किया गया है, जिसका वर्णन जो है ना निम्नलिखित रूपों में किया गया, ठीक है। अब देखिए पहला आपका है कार्बोहाइड्रेट, पहला क्या है कार्बोहाइड्रेट, दूसरा है प्रोटीन, तीसरा है वसा, चौथा है खनिज लवण, पांचवा है विटामिन और छठा है जल, ठीक है। तो चलिए एक शॉर्ट सा लैंग्वेज में, शॉर्ट सा भाषा में हम लोग इसको समझ लेने का प्रयास करते हैं कि आखिर कार्बोहाइड्रेट में क्या होता है, प्रोटीन में क्या होता है, वसा में क्या होता है, खनिज लवण और विटामिन और जल में क्या क्या विटामिन हम लोगों को मिलता है और क्या क्या पोषक तत्व हम लोगों को मिलता है, ठीक है।
तो देखिए सबसे पहले कार्बोहाइड्रेट के बारे में बताया गया कि कार्बोहाइड्रेट मुख्य रूप से चावल, आलू, फल तथा कच्चे भोजन में पाए जाते हैं, अतः यह ऊर्जा प्राप्ति का सबसे सस्ता साधन है। कहा गया क्या कि कार्बोहाइड्रेट जो है ना मुख्य रूप से किसमें किसमें पाया जाता है? चावल में पाया जाता है, आलू में पाया जाता है, फल और कच्चे भोजन में पाया जाता है। और कहा गया है कि यह जो है ना, यह जो है ऊर्जा का सबसे सस्ता साधन होता है क्या? कार्बोहाइड्रेट, ठीक है। अब नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट में है प्रोटीन। नेक्स्ट में क्या है? प्रोटीन। देखिए कहा गया है कि प्रोटीन जल के बाद हमारे शरीर के लिए सबसे महत्वपूर्ण तत्व होता है। मीन्स प्रोटीन जो होता है ना हमारे शरीर के लिए क्या होता है, एक महत्वपूर्ण तत्व होता है, ठीक है। हमारे शरीर में प्रोटीन की भूमिका महत्वपूर्ण होती है और हमारे शरीर में जो है ना प्रोटीन की भूमिका जो है वो क्या होता है दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है। हमें मुख्य रूप से प्रोटीन मांस, मछली, अंडे, दूध एवं दूध से बने वस्तुओं से प्राप्त होता है। मीन्स बोला गया है कि हम लोगों को जो है ना मुख्य रूप से प्रोटीन कहाँ से मिलता है, तो मांस से मिलता है, मछली से मिलता है, अंडे से मिलता है, दूध और दूध से बने हुए वस्तुओं से हम लोगों को क्या मिलता है, प्रोटीन्स मिलता है, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको प्रोटीन में लिख देना है। अब देखिए तीसरा में है वसा। तीसरा में क्या है? वसा। कहा गया है कि वसा हमारे शरीर को ऊर्जा प्रदान करती है, ठीक है। वसा क्या करता है? हमारे शरीर को ऊर्जा प्रदान करता है, जो हमें मुख्य रूप से मक्खन, क्रीम, चिकन, अंडा, मांस तथा दूध से प्राप्त होता है, ठीक है। आप पूछा जाएगा, मान लीजिए क्वेश्चन आपको पूछेगा कि वसा लोगों को कहाँ से प्राप्त होता है, तो कहाँ से प्राप्त होता है? मक्खन से प्राप्त होता है, क्रीम से प्राप्त होता है, चिकन से प्राप्त होता है, अंडा से, मांस तथा दूध से बना हुए व्यक्तियों मतलब दूध से बने हुए वस्तुओं से प्राप्त होता है, ठीक है। अब देखिए फोर में कहा गया है खनिज। फोर में क्या कहा गया है? खनिज। देखिए बोला गया है कि खनिज दांतों और रक्त तथा हार्मोन आदि के निर्माण के लिए आवश्यक है। खनिज जो है ना हमारे दांतों के लिए, हमारे रक्त के लिए और हमारे हार्मोन के निर्माण के लिए जो है ना अति आवश्यक होता है, जो हमारे शरीर को क्या करता है, रोगों से बचाता है, जो हमारे शरीर को बीमारियां होने से बचाता है, ठीक है। फिर देखिए पांचवा आपका है विटामिन। पांचवा क्या है? विटामिन। कहा गया है कि विटामिन हमारे शरीर को विभिन्न प्रकार के रोगों से बचाता है। विटामिन क्या करता है दोस्तों, हमारे शरीर को जो है ना अलग अलग प्रकार की बीमारियों से बचाता है, इस बीमारियों से ये दूर रखता है, ठीक है। कुछ विटामिन जल में घुलनशील तथा कुछ विटामिन वसा में घुलनशील होते हैं। और कहा गया है कि कुछ विटामिन ऐसे होते हैं ना जो जल में घुलनशील होते हैं और कुछ विटामिन ऐसे होते हैं जो वसा में क्या होते हैं, घुलनशील होते हैं, ठीक है। इस प्रकार से आपको विटामिन के बारे में लिख देना है। अब देखिए लास्ट में आपका आता है जल। लास्ट में क्या आता है? जल आता है। और आप खुद जानते हैं कि जल जो है ना, पानी जो है हमारे शरीर के लिए कितना इंपॉर्टेंस है, ठीक है। तो आपको इतना बताने की भी जरूरत नहीं है क्योंकि जल के बारे में आप खुद से लिख सकते हो। और कहा भी जाता है कि जल ही क्या है, जीवन है, जल है तो कल है, ठीक है। तो इतना ही इसमें प्रोवर्ब भी निकाल दिया गया है ना कि आप ऐसे ही लिख सकते हो कि जल हमारे लिए क्यों जरूरी है, ठीक है। फिर मैं आपको शॉर्ट में आपको बता देना चाहता हूँ, ठीक है। देखिए कहा क्या कि जल हमारे जीवन का सबसे प्रमुख पदार्थ होता है। जल क्या होता है दोस्तों? हमारे जीवन का सबसे प्रमुख पदार्थ होता है जो शरीर के निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, जो शरीर के निर्माण में क्या करता है, महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों कि ये क्वेश्चन आपको डिटेल तरीके से समझ में आ गया होगा। और अगर ये अगर ये क्वेश्चन आपको डिटेल तरीके से समझ में आ गया होगा तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, उसके साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।